हेलो एवरीवन, मैं हूं पूजा मेहता और मैं मेरे यूट्यूब चैनल studynatic में आपका welcome करती हूं। यहां पर मैं आज अकाउंटिंग के अंदर meaning of assets and types of assets ये टॉपिक लेकर आई हूँ, जिसे मैं आज आपको बहुत अच्छे से समझाऊंगी कि एसेट्स होती क्या हैं। तो स्टार्ट करते हैं हम मीनिंग ऑफ एसेट्स से। मीनिंग ऑफ एसेट्स, कोई भी वैल्यूएबल थिंग जिसकी मॉनिटरी वैल्यू है, मॉनिटरी वैल्यू से मतलब मनी से संबंधित वैल्यू है, वो बिजनेस द्वारा ओन की जाती है, तो वो किस कैटेगरी में आती है? वो बिजनेस में एसेट्स की कैटेगरी में आती है। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं जो मॉनिटरी वैल्यू की चीज़ें हैं और जो लीगल राइट्स रखती हैं वो किसी भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में, वह एसेट्स के अंदर आती हैं। एसेट्स का मतलब ये होता है कि जब कोई बिजनेसमैन बिजनेस को स्टार्ट करता है और उसे रन करने के लिए उसे बहुत सी ऐसी चीज़ों की ज़रूरत होती है जो वहाँ काम करने वाले वर्कर, उस ऑर्गेनाइजेशन, खुद ओनर और साथ ही साथ कस्टमर को गुड्स प्रोवाइड करने के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती हैं। उन सभी की एंट्री हम एसेट्स के अंदर करते हैं। अब देखिए स्टूडेंट्स, मुझे डायग्राम के थ्रू समझाना बड़ा अच्छा लगता है क्योंकि मुझे पता है कि जब हम डायग्राम देखते हैं ना तो हमें सारी चीज़ें क्विकली याद हो जाती हैं। तो यहाँ पर भी मैंने एक छोटा सा डायग्राम बनाया है जिसमें मैंने बताया है कि एसेट्स के टाइप क्या होते हैं। पहला होता है फिक्स एसेट्स, दूसरा होता है करंट एसेट्स, तीसरा होता है tangible assets, liquid assets and fictitious assets. अरे मैडम, इतने सारे एसेट्स, हम तो एक एसेट्स ही नहीं समझ पा रहे थे, आपने तो उसको और इतने सारे पार्ट में डिवाइड कर दिया। लेकिन don't to worry, ये इतने टफ नहीं है, इनको हम पॉइंट टू पॉइंट समझेंगे तो हमको बहुत ही आसानी से ये समझ में आ जाएंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं फिक्स्ड एसेट्स से। अब फिक्स एसेट्स क्या होता है? फिक्स एसेट्स वह सारे एसेट्स जो लॉन्ग टर्म के लिए और प्रॉफिट को बढ़ाने के लिए और साथ ही साथ अर्निंग कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए होल्ड किए जाते हैं या रखे जाते हैं, उन्हें क्या कहते हैं हम? फिक्स्ड एसेट्स कहते हैं। जैसे लैंड, बिल्डिंग, मशीनरी। जब तक हमारे पास लैंड नहीं होगा, जब तक हमारे पास बिल्डिंग नहीं होगी, जब तक हमारे पास मशीनरी नहीं होगी, फिर हम कैसे सब काम करेंगे बताइए? हम रोड पे बैठ के तो अपना बिजनेस चला नहीं सकते ना, हमें इन सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती ही है। तो इनकी एंट्री किसके अंदर की जाती है? इनकी एंट्री फिक्स्ड एसेट्स के अंदर की जाती है। नेक्स्ट होता है करंट एसेट्स। करंट एसेट्स क्या होते हैं? वह सारे एसेट्स जो कैश में या कैश के इक्विवेलेंट होते हैं, वो सब क्या कहलाते हैं? करंट एसेट्स कहलाते हैं। करंट एसेट्स का मतलब क्या होता है?
वह एसेट्स जो तुरंत कैश में कन्वर्ट हो जाते हैं। फिक्स एसेट्स में क्या होता है, लैंड हुई, बिल्डिंग हुई, जब तक हमारा बिजनेस चल रहा है तब तक वह फिक्स रहेंगी। जब हमारा बिजनेस कभी आगे चल के ख़त्म हो जाता है तो वो एसेट्स भी ख़त्म हो जाएगी। लेकिन करंट एसेट्स में क्या होता है, डेली रूटीन की चीज़ें होती हैं। इसमें ये एसेट्स कभी कैश में बदल जाती है, कभी एसेट्स में बदल जाती हैं। इनके एग्जाम्पल हैं कैश, डेटर्स, स्टॉक। डेटर्स जैसे अभी वो हमारा एसेट्स है, लेकिन जब उसने हमें पैसा दे दिया तो वो क्या हो गया, कैश हो गया। स्टॉक है, स्टॉक रखा है वो जब तक एसेट्स है, लेकिन जब वो सेल हो गया तो वो पैसे में कन्वर्ट हो गया। इस तरह इनकी एंट्री हम करंट एसेट्स के अंदर करते हैं। नेक्स्ट होता है इसमें टेंजिबल एसेट्स। टेंजिबल एसेट्स क्या होते हैं? वह एसेट्स जिनका फिजिकली एग्जिस्टेंस रहता है, मतलब जो दिखाई देते हैं वो टेंजिबल एसेट्स होते हैं, जैसे कार, फर्नीचर, बिल्डिंग। सीधे शब्दों में मैं एक बात कहूँगी, वह सारी चीज़ें जिन्हें हम छू सकते हैं वो क्या कहलाती हैं, टेंजिबल एसेट्स कहलाती हैं। जिनका कोई आकार होता है उन्हें हम टेंजिबल एसेट्स कहते हैं। इसी तरह होता है इनटेंजिबल एसेट्स। इनटेंजिबल एसेट्स क्या होते हैं? वह एसेट्स जिन्हें हम टच नहीं कर सकते। देखिए मैंने बताया था आपको, टेंजिबल एसेट्स जिन्हें हम टच कर सकते हैं और इनटेंजिबल एसेट्स जिन्हें हम टच नहीं कर सकते हैं, जैसे गुडविल, पेटेंट, ट्रेडमार्क। अरे बड़े भारी भारी से वर्ड हैं <laughs> आपको समझने में हो सकता है अभी प्रॉब्लम हो, लेकिन जब हम धीरे धीरे समझेंगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा। फिर भी मैं आपको थोड़ा सा बताऊंगी। गुडविल, किसी भी फर्म की गुडविल मतलब उसका नाम, हम उसके नाम से ही सामान खरीदते हैं। हम कोई भी सामान खरीदते हैं तो हम पहले देखते हैं कि वो कंपनी का नाम क्या है। जैसे कोलगेट है, हम कोलगेट का पेस्ट खरीदने जाते हैं तो हम सिर्फ उसका नाम देखते हैं, वो वेराइटी वेराइटी के कोलगेट्स लेके आया है, लेकिन हम उसके नाम के कारण ही कोई सॉल्ट वाला, कोई काली मिर्ची वाला, हम उसको खरीद लेते हैं। उसकी गुडविल बहुत, चाहे दूसरी कंपनी का पेस्ट कितना ही अच्छा होगा, लेकिन हमें तो भैया कोलगेट, हमने तो बचपन से कोलगेट किया है तो हम तो कोलगेट ही से ही ब्रश करेंगे। तो नाम बहुत इंपॉर्टेंट होता है। पेटेंट होता है, कंपनी क्या करती है, अपना पेटेंट करवा लेती है कि उसके नाम का प्रोडक्ट कोई और सेल ना कर सके। इसी तरह ट्रेडमार्क होता है, वो भी कंपनी अपना एक फिक्स ट्रेडमार्क रखती है ताकि उसके नाम का प्रोडक्ट कोई और सेल ना कर सके। अब इसमें नेक्स्ट होता है लिक्विड एसेट्स। लिक्विड एसेट्स क्या होते हैं? एसेट्स जो कैश या कैश से रिलेटेड होते हैं, ये कुछ कुछ करंट एसेट्स जैसे भी होते हैं, ये लिक्विड एसेट्स कहलाते हैं। जैसे कैश, बैंक, बिल रिसीवेबल, मतलब ये लिक्विड होते हैं, फटाक से एसेट में बन जाते हैं, फटाक से ये कैश में दिखाई देने लगते हैं, तो ये लिक्विड एसेट कहलाते हैं। लिक्विड समझते हैं ना, जैसे पानी, पानी लिक्विड होता है, उसी तरह ये एसेट भी लिक्विड होता है, ठीक है। अब है ये नेक्स्ट फिक्टिशियस एसेट्स।
देखिए स्टूडेंट्स, ये बहुत अच्छा एसेट्स होता है। अच्छा इसलिए कहूँगी क्योंकि आप कंफ्यूज ना हो जाएं, इसलिए मैं पहले ही कह देती हूँ कि ये बहुत अच्छा होता है। लेकिन जैसा कि आपके इसका नाम देखिए, फिक्टिशियस एसेट्स, फिक्टिशियस मतलब फिक्शन। आप फिक्शन मूवीज़ देखते होगे ना, जो इमेजिनरी होती हैं, रियल में नहीं होती हैं, उसी तरह ये एसेट्स भी फिक्टिशियस होते हैं। लेकिन इसमें एक चीज़ अलग होती है। क्या होता है, इसमें उन चीज़ों की एंट्री की जाती है जो खर्चे एक साल में ही हो गए हैं, लेकिन बहुत सारे हो गए हैं। एडवर्टाइजमेंट है ना, एडवर्टाइजमेंट पे उस बंदे ने एक लाख का खर्चा कर दिया, ठीक है, एक लाख का खर्चा कर दिया, एक साल में उसने एक लाख का खर्चा कर दिया, लेकिन वो पूरा एक लाख का खर्चा उसी साल में नहीं दिखाना चाहता, वो चाहता है कि आने वाले पाँच सालों में उसका खर्चा दिखाएंगे। तो ये एक फिक्टिशियस एसेट्स होता है। इसमें क्या करता है वो, एक लाख का खर्चा जो होता है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट जब बनता है उसमें एक बार में एक लाख का खर्चा एक्सपेंडिचर नहीं दिखाता है। वो क्या करता है, बीस हज़ार रुपये का एक साल में, बीस हज़ार का अगले साल में, बीस हज़ार का उसके अगले साल में, इस तरह वह आने वाले पाँच सालों तक उस खर्चे को शो करता है। तो इसे हम किस रूप में रखते हैं, इसको हम फिक्टिशियस एसेट्स के रूप में शो करते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, इस तरह आपने एसेट्स पढ़े आज अकाउंटिंग के अंदर। एसेट्स ये तरह तरह के एसेट्स होते हैं जो किसी भी बिजनेस में या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में होते हैं, जिनकी एंट्री हमें उसी के नाम से करनी होती है जिस तरह के ये एसेट्स होते हैं। जब आप धीरे धीरे अकाउंटिंग समझेंगे तो इसके कॉन्सेप्ट आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। यदि इसमें ऐसा कोई एसेट्स है जो आपको थोड़ा सा भी समझ में नहीं आया है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, उसका मैं वीडियो अलग से बना के लाऊंगी और आपको डिटेल में अच्छे से समझाऊंगी।